नमस्कार साथियों, वेलकम आप सभी का। तो साथियों आज हम मैच कवर करेंगे दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला जो खेले जाने वाला है Australia vs Pakistan के बीच में। तो दोस्तों मुकाबला 16 नवंबर को खेले जाने वाला है। एक बजकर तीस मिनट पर मैच स्टार्ट होगा सिडनी क्रिकेट ग्राउंड ऑस्ट्रेलिया की पिच पर। तो दोस्तों आज के मैच में हमारी फाइनल ग्रैंड लीग टीम का क्या कॉम्बिनेशन होना चाहिए। पिछले मैच में दोस्तों बॉलर्स ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया था। बैटिंग ऑर्डर दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की तरफ से भी फ्लॉप देखने को मिला था, इधर दोस्तों पाकिस्तान की तरफ से भी बैटिंग ऑर्डर फ्लॉप देखने को मिला था। लेकिन दोस्तों आज के मुकाबले में आपको कुछ अलग कॉम्बिनेशन ग्रैंड लीग टीम का बना के चलना है। जानेंगे दोस्तों इस ग्राउंड पे पेसर्स को कितनी हेल्प है, स्पिनर्स कितनी विकेट लेके जाते हैं, बैटिंग ऑर्डर किस प्रकार का परफॉर्मेंस करने वाला है, कौन से खिलाड़ी को हम यूनिक ग्रैंड लीग टीम में कैप्टनसी में लगा के चलें, कौन सा खिलाड़ी हमारी यूनिक जीएल टीम में वॉइस कैप्टन देखने को मिलेगा, कितने ट्रंप कार्ड खिलाड़ी दोस्तों हमें पाकिस्तान की टीम से देखने को मिल सकते हैं और कितने ट्रंप प्लेयर दोस्तों हमें ऑस्ट्रेलिया की तरफ से देखने को मिलेंगे। पूरी जानकारी दोस्तों आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। वीडियो को दोस्तों लगातार देखते चलना और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से दोस्तों वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए, और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना। नीचे दोस्तों डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो बात करेंगे दोस्तों सबसे पहले सिडनी क्रिकेट ग्राउंड ऑस्ट्रेलिया की जो पिच है वो कैसी है, बैटिंग पिच है या फिर दोस्तों यहां पर बॉलर्स काफी बढ़िया परफॉर्मेंस करने वाले हैं। तो पिच दोस्तों आपको बैलेंस्ड पिच देखने को मिलेगी। पिच दोस्तों आपको बुली मिट्टी की देखने को मिलेगी और इस ग्राउंड पे दोस्तों फास्ट बॉलर को काफी ज्यादा हेल्प मिलने वाली है। लेकिन दोस्तों यहां पर स्पिनर्स भी विकेट निकालने वाले हैं, लेकिन दोस्तों पेस बॉलर को इस ग्राउंड पे ज्यादा विकेट मिलेगी और स्पिनर्स को थोड़ी सी कम विकेटें मिलने वाली है। यानी कि दोस्तों ग्रैंड लीग टीम का जो हमारा कॉम्बिनेशन होगा उसमें दोस्तों हम पेस बॉलर को सीवीसी जरूर ट्राई करके चल सकते हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों टोटल मुकाबलों के बारे में। तो इस ग्राउंड पे दोस्तों 17 टी ट्वेंटी मुकाबले अभी तक खेले गए हैं। जो टीम पहले बैटिंग करती है उस टीम ने 10 मुकाबले जीते हैं। सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 7 मुकाबले इस ग्राउंड पे विन किए हैं। एवरेज स्कोर दोस्तों पिच का 170 से 180 के करीब देखने को मिल सकता है। यहां पर दोस्तों सबसे ज्यादा स्कोर 221 रन का देखने को मिला है और सबसे कम स्कोर दोस्तों यहां पर 101 रन का, 101 रन पे दोस्तों टीम यहां पर ऑल आउट देखने को मिली थी। यहां पर दोस्तों स्कोरिंग पैटर्न के हिसाब से बात करें तो इस ग्राउंड पे टोटल दोस्तों 17 टी ट्वेंटी मुकाबले अभी तक खेले गए हैं और यहां पर दोस्तों 150 से नीचे 4 बार स्कोर देखने को मिला है। 150 से 170 के बीच में 5 बार स्कोर है, 170 190 के बीच में 3 बार स्कोर है, 190 से ऊपर इस ग्राउंड पे 5 बार स्कोर देखने को मिला है अभी तक। इस ग्राउंड पे बैटिंग ऑर्डर भी आपको काफी अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए नजर आएगा। तो चलिए दोस्तों रिसेंट वाले मैचों के अकॉर्डिंग बात कर लेते हैं। तो रिसेंट 2023-2024 में यहां पर टी ट्वेंटी का कोई भी मुकाबला खेला नहीं गया है। तो रिसेंट के मैच दोस्तों बात करें तो 2022 में यहां पर चार टी ट्वेंटी मुकाबले खेले गए थे न्यूजीलैंड वर्सेस पाकिस्तान के बीच में। और यहां पर दोस्तों न्यूजीलैंड की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ बावन रन का टारगेट दिया था, लेकिन पाकिस्तान की टीम ने आराम से मैच को विन कर लिया था। ये दोस्तों आपको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के मैचेस देखने को मिल जाएंगे। इस मैच में दोस्तों चार विकेट पेस बॉलर को मिली थी और दो विकेटों के साथ दोस्तों परफॉर्मेंस करके गए थे यहां पर स्पिन बॉलर। उसके बाद श्रीलंका वर्सेज इंग्लैंड के बीच में मुकाबला खेला गया। इस मैच में दोस्तों आठ विकेट पेस बॉलर को मिली थी और पांच विकेटों के साथ परफॉर्मेंस करके गए थे दोस्तों स्पिन बॉलर। चेस करते हुए यहां पर फिर से दोस्तों इंग्लैंड की टीम ने मैच को विन किया। फिर पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका के बीच में मुकाबला खेला गया था। पाकिस्तान की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ नवासी रन का टारगेट दिया था और यहां पर भी दोस्तों पाकिस्तान की टीम ने आराम से मैच को विन कर लिया था। चार विकेट दोस्तों यहां पर स्पिन बॉलर को मिली थी। उसके बाद दोस्तों यहां पर न्यूजीलैंड और श्रीलंका के बीच में मुकाबला खेला गया और यहां पर न्यूजीलैंड की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ सड़सठ रन का टारगेट किया और मैच को भी विन किया था। इस मैच में दोस्तों नौ विकेट पेस बॉलर को मिली थी और यहां पर दोस्तों स्पिनर्स ने भी सात विकेटों के साथ परफॉर्मेंस किया था। फर्स्ट इनिंग में दोस्तों पेस बॉलर ने यहां पर 18 विकेटों के साथ परफॉर्मेंस किया है, प्लस में सेकंड इनिंग में दोस्तों 15 विकेट मिली है। इसी के साथ स्पिनर्स ने दोस्तों फर्स्ट इनिंग में 6 विकेटें निकाली है, सेकंड इनिंग में स्पिनर्स को थोड़ी ज्यादा हेल्प मिलने वाली है। 12 विकेटों के साथ दोस्तों यहां पर स्पिनर्स ने सेकंड इनिंग में परफॉर्मेंस किया है। टोटल दोस्तों पेस बॉलर रिसेंट के चार मैचों में 33 विकेटों के साथ परफॉर्मेंस कर चुके हैं और स्पिनर्स ने दोस्तों ओनली 18 विकेटें इस ग्राउंड पे निकाली है। तो ग्रैंड लीग टीम का जो कॉम्बिनेशन होगा उसमें दोस्तों जो टीम पहले बॉलिंग करवाएगी उस टीम में दोस्तों हम सीवीसी ट्राई करके चल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों विकेट टेकर बॉलर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहां से लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर को दोस्तों फर्स्ट इनिंग में 13 विकेट मिली है, सेकंड इनिंग में 18 विकेट मिली है। लेफ्ट आर्म स्पिनर्स को फर्स्ट इनिंग में 15 विकेट, सेकंड इनिंग में 14 wicket. Right arm fast bowler को फर्स्ट इनिंग में 45 विकेट और सेकंड इनिंग में दोस्तों 41 विकेट मिली है। राइट आर्म स्पिनर्स को 17 विकेट दोस्तों फर्स्ट इनिंग में, सेकंड इनिंग में दोस्तों यहां पर 27 विकेट मिली है। यानी कि राइट आर्म स्पिनर्स दोस्तों सेकंड इनिंग में काफी अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, लेकिन दोस्तों यहां से right arm fast bowler first inning में यहां पर परफॉर्मेंस करते हैं। ग्रैंड लीग टीम के कॉम्बिनेशन में सेकंड इनिंग में जो टीम बॉलिंग करवाएगी उसमें दोस्तों आप स्पिनर्स ट्राई करके चलना और जो टीम पहले बॉलिंग करवा रही है उसमें दोस्तों आप पेसर्स ट्राई करके चल सकते हो। हेड टू हेड के बारे में बात कर लेते हैं। तो हेड टू हेड के दोस्तों लास्ट के जो 25 मुकाबले दोनों टीमों के बीच खेले गए हैं उसमें 12 हेड टू हेड मुकाबले दोस्तों यहां से ऑस्ट्रेलिया की टीम ने विन किए हैं, तेरह हेड टू हेड मुकाबले विन कर चुकी है पाकिस्तान की टीम। रिसेंट में दोस्तों मैच को हार के आ रही है पाकिस्तान की टीम और यहां से ऑस्ट्रेलिया की टीम दोस्तों मैच को विन करके आ रही है। हेड टू हेड में थोड़ी सी स्ट्रोंग है दोस्तों यहां से पाकिस्तान की टीम, लेकिन रिसेंट में दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम ने काफी बढ़िया परफॉर्मेंस यहां से किया है। तो बात करेंगे फाइनली प्लेइंग इलेवन के बारे में। ओपनिंग बैट्समैन आपको मैथ्यू शॉर्ट देखने को मिल जाएगा। पिच के हिसाब से दोस्तों इस खिलाड़ी को हेल्प मिलने वाली है। सीवीसी में ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिल सकता है। उसके बाद यहां से Jake Fraser, Josh Inglis, Glenn Maxwell, Stoinis, Tim David, Aaron, फिर Xavier Bartlett, Spencer Johnson, Nathan Ellis और एडम जंपा। ये दोस्तों फाइनल प्लेइंग इलेवन आपको देखने को मिल जाएगी ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से। बाकी दोस्तों यहां से जो स्टार्टिंग में बॉलिंग करवाएगा ऑस्ट्रेलिया की टीम की तरफ से दोस्तों स्पेंसर जॉनसन नंबर एक का और नंबर तीन का ओवर करवाने वाला है। यक्सवीर ब्रेटलेट नंबर दो का और नंबर चार का ओवर करवाएगा। नाथन इलिस नंबर पांच का ओवर करवाने वाला है। एरोन दोस्तों नंबर छह का ओवर करवाने वाला है। डेथ में दोस्तों एडम जंपा सोलहवां ओवर करवाएगा। स्पेंसर जॉनसन दोस्तों सत्रहवां और उन्नीसवां ओवर करवाएगा। नाथन इलिस अठारहवां और बीसवां ओवर करवाने वाला है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेंगे यहां से ऑस्ट्रेलिया ने जो रिसेंट में परफॉर्मेंस किया है उसमें दोस्तों बैटिंग ऑर्डर ने किस प्रकार का परफॉर्मेंस दिया था, बॉलिंग सेक्शन ने कितनी विकेट निकाली थी। ओपनिंग बैट्समैन यहां से मैथ्यू शॉर्ट आज के मैच में दोस्तों बॉलिंग देखने को मिल सकती है। रिसेंट में सात रन बनाए थे और चौसठ परसेंट इस खिलाड़ी का आपको सिलेक्शन देखने को मिलेगा। हेड टू हेड में एक मुकाबला, सात रन, ग्राउंड पे पहला मैच, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में सात विकेट निकाल चुका है, दो सौ साठ रन इसके पास है। मैथ्यू शॉर्ट दोस्तों यूनिक ग्रैंड लीग टीम में यूनिक सीवीसी भी देखने को मिल सकता है। लो सिलेक्शन वाला खिलाड़ी है, लेके चल सकते हो। सीवीसी में बहुत ही लो सिलेक्शन है। उसके बाद जैक फ्रेजर जिसका सिलेक्शन छप्पन परसेंट है, रिसेंट में फ्लॉप है, फिर पचास रन हेड टू हेड में एक ही मुकाबला खेला था, नौ रन के साथ परफॉर्मेंस है। ग्राउंड पे पहला मैच है, टी ट्वेंटी में दोस्तों कुछ खास परफॉर्मेंस इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को नहीं मिला है, लेकिन दोस्तों आईपीएल में काफी बढ़िया परफॉर्मेंस यहां से जैक फ्रेजर की तरफ से दोस्तों देखने को मिला। उसके बाद जोश इंग्लिस जिसका सिलेक्शन पैंतालीस परसेंट, रिसेंट में दोस्तों यहां से फ्लॉप है, फिर बयालीस रन, चौबीस का average score head to head में, छत्तीस का एवरेज स्कोर ग्राउंड पे, बत्तीस का एवरेज स्कोर दोस्तों इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। विकेट कीपर में दोस्तों लेके चलना है, जोश इंग्लिस इंपोर्टेंट प्लेयर है। उसके बाद ग्लेन मैक्सवेल सिलेक्शन तिरानवे परसेंट है, रिसेंट में तैंतालीस रन, फिर चालीस रन एक विकेट, चौवन रन नाबाद प्लस में जीरो विकेट। रिसेंट की तीनों इनिंग में दोस्तों काफी बढ़िया परफॉर्मेंस है। स्मॉल लीग टीम में सेफ सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो। हेड टू हेड में दोस्तों सात विकेट, एवरेज स्कोर लो है, बीस का एवरेज स्कोर है। ग्राउंड पे दोस्तों छब्बीस का एवरेज स्कोर प्लस में दो विकेट टी ट्वेंटी फॉर्मेट में तीस का एवरेज स्कोर प्लस में तैंतालीस विकेट दोस्तों इस खिलाड़ी ने निकाली हुई है। तो ग्लेन मैक्सवेल दोस्तों टीम का ट्रंप कार्ड खिलाड़ी आपको सीवीसी में एक सेफ ऑप्शन है। तो यहां से सेफ जो ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन होगा या फिर हेड टू हेड की जो टीम है उसमें दोस्तों आप सेफ सीवीसी यहां से ग्लेन मैक्सवेल को ट्राई करके चल सकते हो। उसके बाद मार्कस स्टोइनिस जिसका सिलेक्शन सतहत्तर परसेंट है, रिसेंट में इक्कीस रन नाबाद, पांच मुकाबले हेड टू हेड में बत्तीस का एवरेज स्कोर प्लस में दो विकेट, ग्राउंड पे बत्तीस का एवरेज स्कोर प्लस में एक विकेट, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में तीस का एवरेज स्कोर प्लस में पैंतालीस विकेट। तो स्टोइनिस दोस्तों यहां से आपको बॉलिंग करवाते हुए नजर आ सकता है, एक से दो ओवर तो लेके चलना है, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद टीम डेविड को आप ड्रॉप करके चल सकते हो, सिलेक्शन चौदह परसेंट है, रिसेंट में दस रन, बाकी दोस्तों कंटिन्यू यहां से फ्लॉप ही देखने को मिला है क्योंकि बैटिंग ऑर्डर बहुत ही नीचे है। हेड टू हेड में दस रन, ग्राउंड पे ग्यारह रन, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में तैंतीस का एवरेज स्कोर है। यहां से छियालीस मुकाबले दोस्तों अभी तक इस खिलाड़ी ने टी ट्वेंटी फॉर्मेट के खेले हुए हैं। उसके बाद एरोन जिसका सिलेक्शन जीरो पॉइंट आठ परसेंट है और रिसेंट में बीस रन नाबाद बना के आ रहा है, हेड टू हेड वेन्यू पे पहला मैच है, सात मुकाबले दोस्तों टी ट्वेंटी में बीस का एवरेज स्कोर प्लस में सात विकेट। यहां से दोस्तों हेड टू हेड में एक मुकाबला खेला था जिसमें बीस रन नाबाद इस खिलाड़ी ने बनाए थे। और उसी के साथ यक्सवीर ब्रेटलेट जिसका सिलेक्शन इक्यासी परसेंट रिसेंट के कंटिन्यू मैचों में परफॉर्मेंस है, सीवीसी में बढ़िया चॉइस है, स्मॉल लीग या फिर ग्रैंड लीग टीम में यक्सवीर ब्रेटलेट को सीवीसी में जरूर पिक करके चलना। तीन विकेट हेड टू हेड में है, ग्राउंड पे पहला मैच है, नौ विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। उसके साथ दोस्तों स्पेंसर जॉनसन जिसका सिलेक्शन बीस परसेंट, तो स्पेंसर जॉनसन की बात करें तो रिसेंट में एक ही विकेट निकाली है, बाकी दोस्तों हेड टू हेड में एक विकेट, छह मुकाबले टी ट्वेंटी में सात विकेट इसके पास है। नाथन इलिस जिसका सिलेक्शन बयासी परसेंट, नाथन इलिस दोस्तों आपको स्टार्टिंग में भी बॉलिंग करवाते हुए नजर आएगा, इसके साथ साथ डेथ में भी बॉलिंग करवाएगा, तो विकेट मिलने के चांसेस या तो दोस्तों नाथन इलिस के पास है या फिर आपको ग्रैंड लीग टीम में यहां से यक्सवीर ब्रेटलेट सीवीसी देखने को मिल सकता है। दो ही खिलाड़ी हैं जिनको आप बॉलिंग सेक्शन में ऑस्ट्रेलिया की तरफ से सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो, नाथन इलिस नंबर दो पे दोस्तों यक्सवीर ब्रेटलेट। स्पेंसर जॉनसन की बात करें तो ये आपको दो विकेटों के साथ परफॉर्मेंस करके दे सकता है, बीस परसेंट सिलेक्शन है। रिसेंट में दोस्तों तीन विकेट, हेड टू हेड में सात विकेट, ग्राउंड पे पहला मैच इकतीस विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, अठारह इनिंग इस खिलाड़ी ने खेली हुई है। उसके बाद फाइनल खिलाड़ी एडम जंपा जिसका सिलेक्शन चौरासी परसेंट है, रिसेंट में दो विकेट, एक ही मैच में फ्लॉप है, बाकी दोस्तों लगातार इस खिलाड़ी ने परफॉर्मेंस किया है। आठ विकेट हेड टू हेड में, नौ विकेट ग्राउंड पे, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में एक सौ तेरह विकेटों के साथ दोस्तों एडम जंपा ने परफॉर्मेंस दिया है। तो ये आपको फाइनली ऑस्ट्रेलिया के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें दोस्तों सेकंड टीम के बारे में कि सेकंड टीम से दोस्तों हम कौन कौन से खिलाड़ियों को ट्राई करके चल सकते हैं, ओपनिंग बैट्समैन आपको यहां से मोहम्मद रिजवान देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ दोस्तों यहां पर आपको फरहान, फिर यहां से बाबर आजम है, फिर दोस्तों उस्मान खान, फिर यहां से सलमान, इरफान खान, फिर दोस्तों हसीबुल्ला खान, फिर यहां से अब्बास अफरीदी, हारिस रऊफ अफरीदी, फिर यहां से नसीम शाह। ये आपको फाइनल प्लेइंग इलेवन देखने को मिल जाएगी पाकिस्तान की टीम की तरफ से। बाकी दोस्तों यहां से आपको पहला ओवर पाकिस्तान की टीम की तरफ से देखने को मिलेगा साइन अफरीदी का, जो कि नंबर एक और नंबर तीन का ओवर करवाएगा। उसके साथ नसीम शाह नंबर दो और नंबर चार का ओवर करवाने वाला है। हारिस रऊफ नंबर पांच का, छठा दोस्तों अब्बास अफरीदी की तरफ से देखने को मिलेगा। डेथ में दोस्तों नसीम शाह सोलहवां ओवर करवाएगा, अब्बास अफरीदी सत्रहवां ओवर करवाने वाला है, हारिस रऊफ नंबर अट्ठारह और नंबर बीस का और अफरीदी दोस्तों नंबर उन्नीस का ओवर करवाने वाला है। ये टोटल आपको चार बॉलर देखने को मिलेंगे पाकिस्तान की टीम की तरफ से, जो कि स्टार्टिंग में बॉलिंग करवाएंगे। और ये टोटल चार खिलाड़ी हैं जो कि दोस्तों पाकिस्तान की टीम की तरफ से आपको डेथ में बॉलिंग करवाते हुए नजर आ सकते हैं। बाकी दोस्तों इनके फाइनली प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से बात कर लेते हैं। फरहान जिसका सिलेक्शन बारह परसेंट है, रिसेंट के मैच में दोस्तों आठ रन के साथ इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस है। हेड टू हेड में सैंतालीस रन, ग्राउंड पे पहला मैच टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अड़सठ रन इस खिलाड़ी ने बनाए हैं, तेरह का एवरेज स्कोर है। उसके बाद Mohammad Rizwan wicket keeper option, छिहत्तर परसेंट सिलेक्शन, रिसेंट में फ्लॉप है, हेड टू हेड में चौबीस का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे तीस का average score, T twenty format में उनचास का एवरेज स्कोर है। तो पिछले मैच में दोस्तों यहां से ओपनिंग बैट्समैन पाकिस्तान की तरफ से दोनों खिलाड़ी फ्लॉप देखने को मिले थे। उसके साथ साथ बाबर आजम भी पिछले मैच में फ्लॉप था, जिसने तीन ही रन के साथ परफॉर्मेंस किया था। हेड टू हेड में नौ मुकाबले, इकसठ का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे दोस्तों एक सौ अट्ठारह रन है, इकतालीस का एवरेज स्कोर टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। बाबर आजम का दोस्तों हेड टू हेड और वेन्यू दोनों में दोस्तों काफी अच्छा परफॉर्मेंस है। तो ये खिलाड़ी आपकी टीम में कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में बढ़िया चॉइस देखने को मिलेगा पिच के अकॉर्डिंग, क्योंकि पिच बैटिंग पिच आपको देखने को मिल जाएगी। बैटिंग ऑर्डर दोस्तों काफी बढ़िया परफॉर्मेंस करने वाला है। उसके बाद उस्मान खान जिसका सिलेक्शन चौदह परसेंट है, रिसेंट में ये भी फ्लॉप है, चार रन दोस्तों हेड टू हेड में, ग्राउंड पे पहला मैच, तेईस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। उसके बाद दोस्तों यहां से सलमान जिसका सिलेक्शन अट्ठारह परसेंट, चार रन के साथ इस खिलाड़ी ने परफॉर्मेंस किया था, हेड टू हेड में चार रन, ग्राउंड पे चार रन, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में डेब्यू किया, चार रन के साथ इस खिलाड़ी का भी परफॉर्मेंस है। उसके बाद इरफान खान जिसका सिलेक्शन 0.2 परसेंट, रिसेंट में फ्लॉप है, फिर बाईस रन, हेड टू हेड में एक मुकाबला फ्लॉप देखने को मिला, वेन्यू पे पहला मैच, चौबीस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। लगभग दोस्तों पाकिस्तान की पूरी टीम पिछले मैच में फ्लॉप देखने को मिली थी। उसके बाद हसीबुल्ला रिसेंट में दोस्तों बारह रन, फिर यहां से हेड टू हेड में एक ही मुकाबला खेला है जिसमें बारह रन के साथ परफॉर्मेंस किया। वेन्यू पे दोस्तों पहला मैच है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में छह रन इसके पास है।
अब्बास अफरीदी ने दोस्तों पिछले मैच में परफॉर्मेंस किया था बैटिंग प्लस बॉलिंग से, बासठ रन नाबाद इस खिलाड़ी के, सॉरी बासठ परसेंट इस खिलाड़ी का सिलेक्शन है। रिसेंट में 20 रन नाबाद प्लस में दो विकेट के साथ परफॉर्मेंस, हेड टू हेड में दो विकेट, ग्राउंड पे पहला मैच 18 विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। तो अब्बास अफरीदी को दोस्तों लेके चलना है। उसके बाद अफरीदी जो कि पिछले मैच में फ्लॉप था, सिलेक्शन इकहत्तर परसेंट, रिसेंट में दोस्तों zero wicket, head to head में ग्यारह विकेट, ग्राउंड पे पांच विकेट, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में छियानवे विकेट। उसी के साथ नसीम शाह जिसका सिलेक्शन पचपन परसेंट है, रिसेंट में एक विकेट, उसके बाद तीन विकेट, हेड टू हेड में एक विकेट, ग्राउंड पे एक विकेट, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में पच्चीस विकेट। अगर पाकिस्तान की टीम पहले बॉलिंग करती है तो इन खिलाड़ियों को दोस्तों लेके चलना है, बॉलिंग से इन खिलाड़ियों की तरफ से आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। उसके बाद हारिस रऊफ, ये दोस्तों मेरे को पहला मैच लग रहा है कि हारिस रऊफ ने एक विकेट के साथ परफॉर्मेंस किया है, नहीं तो दोस्तों ये खिलाड़ी दो विकेट तीन विकेट के साथ इस खिलाड़ी की शुरुआत होती है। नवासी विकेट इस, सॉरी नवासी परसेंट इस खिलाड़ी का सिलेक्शन है। रिसेंट के लगातार मैचों में वैसे परफॉर्मेंस काफी बढ़िया है, दो विकेट हेड टू हेड में, एक विकेट ग्राउंड पे, 104 विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। तो ये दोस्तों पाकिस्तान के फाइनली आपको प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें मेरी आज की फाइनल फैंटेसी टीम के बारे में तो यहां से दोस्तों आपको नाथन एलिस वीसी में देखने को मिल जाएगा, यक्सवीर ब्रेटलेट भी आपको सीवीसी में काफी बढ़िया चॉइस है, हारिस रऊफ, नसीम शाह दोनों आपको देखने को मिल जाएंगे। अब्बास अफरीदी को लेके चलना है, स्टोइनिस और ग्लेन मैक्सवेल, ग्लेन मैक्सवेल मेरा वॉइस कैप्टन है और एक टीम में कैप्टनसी बाबर आजम को सीवीसी में ट्राई करके चल सकते हो। उसके साथ जैक फ्रेजर जो इंग्लिश इंपॉर्टेंट है कैप्टनसी में दोस्तों आपकी टीम में बाबर आजम भी काफी बढ़िया चॉइस है, लेकिन मैंने रिजवान को ट्राई करके रखा है। ये मेरी आज की दो फाइनली fantasy टीम का कॉम्बिनेशन आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी दोस्तों थोड़ी सी रिस्की टीम है, बाकी जो फाइनल टीम रहेगी वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से ज्वाइन कर लेना। वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।